तो हमें जो भी हम काम कर रहे हैं कमर्शियली काम करना चाहिए। जो मेरा मकसद है, जो मेरा ऑर्चर्ड जो मैंने तैयार किया है, तो कमर्शियली हमें काम करना चाहिए। तो ये चरिया मेरी मई से स्टार्ट हो गई कि ये मई से मार्केट में हम जाना शुरू हो गए। मई से जो है हमारी इनकम स्टार्ट हो गई, क्योंकि हम फार्मिंग कर रहे हैं, कमर्शियल फार्मिंग कर रहे हैं। तो फार्मिंग एक ही जगह पे ना टिकी रहे हमारी कि एप्पल के ऊपर ही हम फोकस करें कि सेब ही होना चाहिए, ऐसा नहीं। क्योंकि आज जो ज़रूरत है हमें है मल्टी क्रॉप्स की। अब मल्टी क्रॉप्स में क्या होगा कि आप मल्टी क्रॉप्स जब पैदा करेंगे अपने ये ऑर्चर्ड में, तो आप 12 महीने में कम से कम 6-7 महीने जो है मार्केट में आप जाते ही रहेंगे। जब आप मार्केट में जाएंगे तो आपकी इनकम बढ़ेगी। मार्केट में आप तब जाएंगे जब आपके पास प्रोडक्ट होगा। प्रोडक्ट कैसे होगा? जब आप इनको तैयार करेंगे मल्टी क्रॉप्स में। तो मल्टी क्रॉप्स आप देखो, चरी, पलम, आड़ू, शक्करपारा, नाशपाती, ये सारी मल्टी क्रॉप्स, सेब तो है ही है हमारे पास, ये सब जो है हमें इसी में ही तैयार करनी है। अब देखो कहाँ पे तैयार करते हैं हम इसको, अब आपको बताते हैं। देखो ये वाली दीवार है, ये चरियाँ आपने देख ली, अब ये एंट्री से आपने वो पियर्स भी देख लिए और पलम भी आपने देखे। तो अब ये चरिया भी देखिए, ये आपको हमने यहाँ तक दिखा दिया कि ज़मीन को कैसे इस्तेमाल किया गया है, कैसे यूटिलाइज़ किया गया है इस ज़मीन को, क्योंकि एक एक के इंच से हम कुछ ना कुछ लेंगे। अब ये आपको अगला एज दिखाते हैं, जो अगले वाला एज है दीवार का, मकान के घर के बाहर का। अब यहाँ चरी पे ख़त्म हुए। अब यहाँ पे आपका कहाँ आप फील करेंगे, ये अनार है, अनार का पौधा है। अब इसको आप देखो ये कहाँ से तैयार किया गया है। ये जो दीवार है ये कितनी बड़ी दीवार है, नीचे से आ रही है। तो ये अनार का पौधा जो है हमने यह तैयार किया कहाँ, अंदर से। इसके लिए पहले ही इसके लिए हमने एक प्रोग्राम किया, इसके लिए एक टनल टाइप बनाई और बाद में इसमें प्लांट लगाया और प्लांट आगे से जो है स्टैंड करके पूरा दीवार पे ऑफ साइड में हमने एज पे इसको तैयार कर दिया, आप देख सकते हैं इसको तैयार हो गया। अब ये रूट सिस्टम, कुछ लोग सोचेंगे कि इसको ये फीड कहाँ से मिलती है, ये नहीं सोचना है। प्लांट जो है फीड अपना कहीं से भी ले सकता है। ये जो मिट्टी है पीछे, रूट के अंदर इतनी पावर होती है कि ज़मीन में जहाँ उसको मिट्टी नज़र आएगी, मॉइस्चर नज़र आएगा, जो भी फील करेगा रूट, वो मॉइस्चर की तरफ अट्रैक्ट होती है। तो ये खुद जो है ये सर्वाइव करते हैं। सिर्फ हमें इनको एक आकार देना है, शेप देनी है, जगह देनी है। अब हमने कैसी जगह दी है, ये वाली अब पियर देखो कहाँ से अंदर से आ रही है ये पूरी यहाँ। अब ये लंबी दीवार है, कम से कम डेढ़ सौ फीट की दीवार है। इस पे आप देखें कैसे हमने इसमें रास्ते के साथ ऑफ साइड में ये पियर निकाला है। ये पियर तैयार है, यहाँ यहाँ पे भी पियर तैयार है। ये आगे आप आओ दिखाएंगे चलते चलते। अब इधर हम लेफ़्ट साइड में देखेंगे जो हमारा लॉन था, इसमें हमने जो है ये राजमा तैयार किया है। ये भी एक एग्रीकल्चर भी हम साथ में कर रहे हैं हॉर्टिकल्चर के साथ, क्योंकि राजमा भी हमारा तैयार हो रहा है इसमें पॉलीथीन के अंदर। मिट्टी अच्छी उपजाऊ मिट्टी डाल करके पॉलीथीन के बैग लिए जो मशरूम्स के लिए यूज़ करते हैं लोग, उन्हीं पॉलीथीन के अंदर हम मिट्टी अच्छी मिट्टी डालें और उसमें हम अपने जो पूरी साल की यूज़ होने वाली दालें हैं उसको हम इससे ले सकते हैं। ये आपका खीरा है, ये मूली है, ये धनिया है, जितनी भी आपकी वेजिटेबल है और ग्रेन्स है, ये सब इसमें तैयार करी हुई है हमने। और जो हमारा लैंड का एज है, इस लॉन का एज है, इसमें आप नाशपातियाँ देखें कहाँ से तैयार हो रही है, अंदर से आ रही है ये। ये आपको ज़मीन के एक एक इंच का इस्तेमाल हम बताएंगे कि एक एक इंच ज़मीन को कैसे यूटिलाइज़ किया जाता है और कैसे उससे हम प्रोडक्शन लें, कैसे हम अपनी आउटपुट बढ़ाएं। जो हमारा छोटा किसान है, छोटा जो बागवान समझता है अपनी ज़मीन, ये बोलता है कि मेरे पास ज़मीन कम है, अब मैं कम ज़मीन में कैसे करूं, तो वो छोटा किसान ये ना सोचे कि ज़मीन, यहाँ तो ज़मीन ही नहीं है, यहाँ तो मिट्टी आप देखेंगे तो ये तो हवा में पेड़ हो गए तैयार। अगर आप ये यहाँ से नज़र मारेंगे तो ये हवा में तैयार होंगे, तो आप इधर से देख सकते हैं। तो वो जो ज़मीन वाला जो क्वेश्चन है हमारा कम ज़मीन वाला, तो हम उनको बताना चाहते हैं कि ज़मीन जितनी भी है आपकी, मिट्टी जितनी भी है, दो बीघा है, पाँच बीघा है, चार बीघा है, दस बीघा है, परंतु उसको तो आप इस्तेमाल करेंगे ही करेंगे। जो आपकी ऑफ साइडें हैं उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे, तो आप देखेंगे कि ये ये दीवारें, यहाँ भी आप पौधे पूरे नाशपाती के अंदर से तैयार हो रहे हैं। ये जो ये दीवारों के ऊपर आप देख रहे हैं, ये ज़मीन का यूटिलाइजेशन है, क्योंकि हमने कुछ करना है। अगर हमारे मन में कुछ करने की हमने ठान ली है तो हम करके भी दिखाएंगे। पहले तो हमें इस तरह से अपनी फार्मिंग के लिए तैयार होना पड़ेगा। हर काम के लिए जो है आपको बड़े शौक़ से, बड़े शिद्दत से, आपको लगन से काम, अगर कुछ करने की अगर आपके अंदर आ गई है अंदर से भावना, तो आप कुछ भी कर सकते हैं। ये आप देखें, ये वही उदाहरण है आज कि हम दुनिया के देशों को भी ये बता सकते हैं कि आप की जो टेक्नोलॉजी है, दुनिया के जो देश काम कर रहे हैं, हमारा चैलेंजेस उनके साथ है, हम उनसे पचास साल आगे चल रहे हैं, सोच रहे हैं और काम कर रहे हैं, प्रूफ कर रहे हैं। अगर वो देखेंगे दुनिया के देश कि हिंदुस्तान में ऐसी भी फार्मिंग हो रही है कि दीवारों के अंदर से भी पौधे तैयार हो रहे हैं, हम जा रहे हैं उनके पीछे कि विदेशों में ऐसा हो रहा है, अमेरिका में ऐसा हो रहा है, चाइना में ऐसा हो रहा है, न्यूजीलैंड में ऐसा हो रहा है। तो ये क्या है? ये तो हम एक गलत इन्फॉर्मेशन में बह रहे हैं। हम ये नहीं देख रहे कि हमारे देश में क्या हो रहा है और हम क्या कर रहे हैं और हमें क्या करना है। अगर हम कुछ कर रहे हैं, हमें कुछ करना है, तो ये आप देख सकते हैं, ये दुनिया के कोई भी देशों ने आज तक कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं निकाली जो दीवालों में पौधे तैयार करके दिखाएं और अपने फार्मर को उससे समृद्ध बनाएं। तो ये आप देख सकते हैं कि हिंदुस्तान के लोग ही ऐसे काम कर सकते हैं, किसी भी क्षेत्र में वो जा सकते हैं, बट उनके पीछे एक थोड़ा सा अगर प्लेटफॉर्म उनको मिल जाए, बैकअप मिल जाए, तो वो दुनिया के सब देशों को नीचे पीछे दिखा सकते हैं और उनसे आगे निकल सकते हैं, क्योंकि हमारा यूथ नौजवान जो है ना, हर चैलेंजेस को लेने के लिए सक्षम है, है मैं मैं फील करता हूँ, क्योंकि मैं फील इसलिए करता हूँ कि जो हमारा यूथ है, मैं भी यूथ था, अभी भी यूथ हूँ, ठीक है, तो मैं फील करता हूँ तो मेरा जो और नौजवान है वो भी देश के मेरी तरह फील करते हैं। तो जब मैं दुनिया के देशों से चैलेंज लेने के लिए फील करता हूँ, अपने आप को प्रिपेयर कर रहा हूँ, तो दूसरा भी वैसे ही फील करेगा। सिर्फ उसको एक डायरेक्शन और एक लाइन और एक बैकअप देने की ज़रूरत है। और वो ज़रूरत क्या है कि हम तब मानते जब प्रूफ होता है, बिना प्रूफ से नहीं चलेंगे। प्रूफ का मतलब होता है कि जब हम करके दिखा दें तब हम बोलने वाले बन सकते हैं। आज ये हमारा APS ORCHARD उस स्टेज पे पहुंच चुका है कि इसने प्रूफ कर दिया है जो इसने सोचा था। ये जो APS ORCHARD ने सोचा था वो उसने प्रूफ भी कर दिया है और आपको दिखाते भी हैं कि प्रूफ करके कैसे प्रूफ किया है। अब ये दीवार आपने देख ली, अब आपको यहाँ से अंदर हम दिखाएंगे एप्पल का। एप्पल का ये जो रास्ता है, आपको हमने उस रास्ते से लाया। अभी भी हम मेन ही रास्ते पे चल रहे हैं। हम मेन रास्ते से चलते चलते हम जाएंगे पूरे ऑर्चर्ड में। आज आपको पूरे ऑर्चर्ड में ले जाएंगे। अब यहाँ देखें आप कि इस, अब हम एज से निकल करके जो हमारे घर के चारों तरफ की दीवारें थी, एज थे, उसको हमने कैसे कल्टीवेट किया ये तो आपने देखा। अब जो है आपको हम अंदर की ज़मीन के ऊपर कैसे काम किया गया है, जो एज से अंदर है, जो हमारे ज़मीन अंदर है, जो मिट्टी का असली उपजाऊ टुकड़ा है, वहाँ पे कैसा काम किया गया है और कितना हेल्दी काम है। अगर आप देखें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पौधे जो है सिंगल स्टेम में जो है हमने हाई डेंसिटी प्लांटेशन करी हुई है। हाई डेंस हाई डेंस में फिर आप क्रॉप देख सकते हैं कि क्रॉप कैसी है, इसमें लगी हुई है, ये सिंगल में ही चल रहा है। और एक मज़े की बात कि आप ये देखिए क्लोज से सिंगल स्टेम में फ्रूट, ये आप फील करें, ये फील करें आप फ्रूट को, ये ये आप फील करें फ्रूट को सिंगल स्टेम में। ये देखिए आप जो बड़े प्लांट है उनमें भी आप फ्रूट देख सकते हैं। तो ये कितने हेल्दी फ्रूट है 12 जून को, अभी 12 जून है आज, 12 जून को हम आपको दिखाएंगे कि देखो ये कितने फ्रूट इसमें प्लांट में लगे हैं। और ये Seedling प्लांट है, इसमें कोई भी रूट स्टॉक नहीं है। एक नई फिलॉसफी चली है ना कि रूट स्टॉक पे होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, फॉरेन का होना चाहिए, जिनेवा सीरीज होनी चाहिए, एमला होना चाहिए। ये क्या है? ये सब कन्फ्यूज़न है। ये एक बिजनेस है, न यह जिनेवा सीरीज़ है। आज आज दिखाएंगे आपको रियलिटी हम। न ये जिनेवा सीरीज़ है, न ये एमला है, ना ही कोई और है, ना ये एम नाइन रूट स्टॉक है, ना ये एक सौ ग्यारह है, ना ये एक सौ सोलह है, ना ये एक सौ छब्बीस है। कोई भी ये रूट स्टॉक नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ हमारा अपना यहाँ का बीजू पार्टी जो होता है, पार्टी जो सौ साल से चल रहा है, जिसके ऊपर हमने जो है सौ साल से फार्मिंग करी है, जिसको लाने के पीछे हमारे महान पुरुष जो एक फरिश्ता के रूप में आए थे सत्यानंद स्टोक जी, जिन्होंने Seedling लाया था इस टोपोग्राफी को देख करके। क्योंकि हिंदुस्तान में जब एप्पल फार्मिंग करनी थी तो उन्होंने जब यहाँ के टोपोग्राफी को देखा तो उन्होंने माना कि यहाँ पे Seedling प्लांट जो है सबसे ही अच्छा हो सकता है, क्योंकि Seedling प्लांट एक ऐसा प्लांट है कि जो हमारी टोपोग्राफी के ऊपर सही परफॉर्म करता है, अच्छा परफॉर्म करता है, क्योंकि यहाँ पे होती है पानी की समस्या। हम रह रहे हैं ढलानदार ज़मीनों में, हिल्स में, जो हमारी टोपोग्राफी है। जो वो बाहरली कंट्रियाँ हैं वो है फ्लैट, सीधी ज़मीनें हैं उनके पास, और लैंड होल्डिंग उनके पास बहुत ज़्यादा है, और हम जो है उनके साथ कंपेयर नहीं कर सकते इन चीज़ों में। तो जो हमारा जो यहाँ की टोपोग्राफी अलाउ करती है वो करती है Seedling को। Seedling में एक ही आपको भ्रम था, भ्रम बोलो चाहे प्रैक्टिस नहीं की किसी ने, किसी ने भी Seedling को कंट्रोल करने की प्रैक्टिस नहीं की, क्योंकि कंट्रोल करने की ही तो एक कला है इसमें कि Seedling को कंट्रोल कैसे करना है और Seedling को फ्रूटिंग में कैसे लाना है। तो ये मैंने प्रूफ करके दिखाया।